नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हरीश और आप देख रहे हैं Electronics Verma. तो दोस्तों, मेरे पास सबसे ज़्यादा जो कमेंट आते हैं वो आते हैं कि जो bass treble board होता है हमारा, हम उसकी आवाज़ को कैसे बढ़ा सकते हैं, बेस को कैसे बढ़ा सकते हैं, ट्रेबल को कैसे बढ़ा सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए मेरे पास ये चार पाँच मॉडल के जो बास ट्रेबल हैं। अब देखिए इसके अंदर मेरे पास सबसे ज़्यादा कमेंट आते हैं कि सर हमें जो अपना जो बीटी बोर्ड है उसमें बेस को बढ़ाना है, लेकिन यहाँ पर देखिए प्रॉब्लम क्या आती है। देखिए जब बास ट्रेबल का डिज़ाइन को बनाया जाता है तो वहाँ पर जो बास ट्रेबल को बनाया जाता है वो सारे सॉन्गों के लिए बनाया जाता है, लेकिन अगर आपने यहाँ पर बेस तेज़ कर दिया तो यहाँ पर क्या प्रॉब्लम आएगी, जब आप कोई ऐसा सॉन्ग चलाएंगे जिसके अंदर बेस सबसे ज़्यादा होगा तो वहाँ पर आपके एम्पलीफायर की जो आवाज़ है वो फटने लग जाएगी। तो इसलिए कभी भी बोर्ड के अंदर बास ट्रेबल को चेंज ना करें, बास ट्रेबल जैसा बना हुआ है वैसा ही रहने दें, क्योंकि जो यहाँ पर बास ट्रेबल को बनाया जाता है वो बनाया जाता है सारे सॉन्ग के लिए, यानी कि जो आल सॉन्ग होते हैं उन्हों के लिए बनाया जाता है, जिसमें आवाज़ कम भी होती है, आवाज़ ज़्यादा भी होती है, बेस भी कम होता है या ट्रेबल भी ज़्यादा होता है, तो उस हिसाब से इसको डिज़ाइन करा जाता है। लेकिन हाँ ये होता है कि बहुत से बास ट्रेबल के अंदर क्या होता है कि साउंड जो बहुत कम होता है, तो मैं आज उसके बारे में आपको बताऊंगा कि जो साउंड कम है उसको आप तेज़ कैसे कर सकते हैं। यानी कि जैसे आपने कभी-कभी होता है कि जैसे ये बोर्ड लगाया तो यहाँ पर साउंड अच्छा आ रहा है, फिर आपने ये बोर्ड लगाया तो इसमें जो साउंड है वो कम आ रहा है, इसमें ज़्यादा आ रहा है, इसमें नॉर्मल आ रहा है। तो इस तरीके से मैं आपको बताऊंगा कि साउंड को आप तेज़ कैसे कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर जो है हमारा इनपुट ऑडियो जाता है। अब देखिए इनपुट ऑडियो पे यहाँ वन के रजिस्टेंस लगा हुआ है, ये देखिए यहाँ पर जो हमारा इनपुट ऑडियो है, देखिए एक वन के ये लगा हुआ और एक वन के हमारा ये लगा हुआ। तो यहाँ पर जो वन के रजिस्टेंस है वो सबसे कम होती है ऑडियो को देने के लिए, तो यहाँ पर हम रजिस्टेंस को चेंज नहीं कर सकते। अगर वन के रजिस्टेंस लगा हुआ है इनपुट पर भी या आउटपुट पर अगर वन के लगा हुआ है तो वहाँ पर हम ऑडियो को उससे ज़्यादा तेज़ नहीं कर सकते। अब देखिए यहाँ पर आउटपुट पे जो है ये देखिए ये आउटपुट है, ये डायरेक्ट आईसी से दिया गया है, ये देखिए डायरेक्ट आईसी से दिया गया है, तो यहाँ पर भी हम कुछ चेंज नहीं कर सकते। अब इसकी आवाज़ को हम कैसे बढ़ाएंगे, तो यहाँ पर देखिए एक रजिस्टेंस देखिए बाईस के ये लगा हुआ है, एक बाईस के ये लगा हुआ है, और ठीक इसके पास में यहाँ देखिए टेन के रजिस्टेंस लगा हुआ है, ये देखिए ये देखिए ये टेन के रजिस्टेंस है, इसको ग्राउंड करा गया है इस वाले बाईस के के रजिस्टेंस से। तो यहाँ पर हम इस रजिस्टेंस को चेंज करके ऑडियो को बढ़ा सकते हैं। अब ऑडियो को कैसे बढ़ाएंगे, देखिए जब कोई रजिस्टेंस ऑडियो गेन, जो ऑडियो गेन होती है हमारी, उससे अगर हम कोई रजिस्टेंस को ग्राउंड करते हैं तो वहाँ पर हम आवाज़ को कम करते हैं रजिस्टेंस को लगाकर, उससे जो है हमिंग कम हो जाता है, ग्राउंडिंग हो जाती है ऑडियो, तो उससे नॉइज़ बिल्कुल ख़त्म हो जाती है। अब देखिए एक टेन के रजिस्टेंस देखिए ये लगा हुआ है, ये भी देखिए ग्राउंडिंग है, ये देखिए ये यहाँ से ग्राउंड कर रखा है।
अब इसके अंदर क्या करना होगा, देखिए यहाँ टेन के रेजिस्टेंस लगा हुआ है। अगर आप यहाँ पर फाइव के रेजिस्टेंस लगा देंगे तो ऑडियो और कम हो जाएगा। यहाँ पर अब अगर आपको ऑडियो बढ़ाना है तो ये टेन के रेजिस्टेंस और ये टेन के रेजिस्टेंस, यहाँ पर आपको लगाना होगा बाईस के का रेजिस्टेंस। बाईस के का रेजिस्टेंस जैसे ही लगाएंगे तो गेन ज़्यादा हो जाएगा, यहाँ ऑडियो थोड़ा ज़्यादा हो जाएगा। तो इस तरीके से इस बोर्ड के अंदर आप ये मॉडिफिकेशन कर सकते हो, ये टेन के और ये टेन के। इसको अपने ज़रूरत के अनुसार कम या ज़्यादा करके उसको जो है ऑडियो को कम या ज़्यादा कर सकते हो। अब देखिए ये वाला बोर्ड आ जाते हैं हमारे पास। अब इस वाले बोर्ड के अंदर देखिए यहाँ पर इनपुट दिया गया है, तो इनपुट तो यहाँ कैपेसिटर से दिया गया है और कैपेसिटर जो है हमारा लगा हुआ है फोर पॉइंट सेवन। ये देखिए मैं दिखा देता हूँ, ये देखिए फोर पॉइंट सेवन पचास वोल्ट। अब फोर पॉइंट सेवन जो पचास वोल्ट है हमारा, उसको हम कम या ज़्यादा नहीं कर सकते क्योंकि उसके अंदर तो पहले से ही बहुत ऑडियो कम है। लेकिन यहाँ पर देखिए रेजिस्टेंस लगा हुआ है सत्ताईस के, जो हमारा आउटपुट है। अब देखिए ये आउटपुट है हमारा, अब यहाँ पर सत्ताईस के लगा हुआ है तो इसके अंदर हम यहाँ ऑडियो को बढ़ा सकते हैं। बास ट्रेबल को नहीं छेड़ेंगे हम, बास ट्रेबल वैसे ही रहने देना है जैसे सर्किट में बना हुआ है, क्योंकि जो सर्किट के साथ बास ट्रेबल बना हुआ आता है वो आपके लिए सारे सॉन्गों के लिए बनाया जाता है, एक के लिए नहीं। अब देखिए यहाँ सत्ताईस के का रेजिस्टेंस लगा हुआ है, आपको इस बोर्ड की जो ऑडियो है वो बढ़ाना है, तो आप यहाँ पर सीधा क्या करेंगे, सत्ताईस के को रेजिस्टेंस को हटा देंगे, सीधा यहाँ पर वन के लगा देंगे, वन के लगा देंगे या फाइव के लगा देंगे, तो यहाँ पर ऑडियो तेज़ हो जाएगा। तो ये फिर बोर्ड आप किसी के अंदर भी लगाएंगे तो वहाँ पर ऑडियो हमेशा तेज़ ही रहेगा, क्योंकि कभी-कभी आपने देखा होगा कि बास ट्रेबल को अगर लगा देते हैं तो वहाँ पर लगाते ही साउंड कम हो जाता है, लेकिन हमें साउंड जो है ज़्यादा चाहिए। तो यहाँ पर हम आउटपुट और इनपुट के अंदर ही देखना होता है। देखिए आउटपुट और इनपुट के अंदर अगर कैपेसिटर लगा हुआ है तो आप ऑडियो को नहीं बढ़ा सकते, अगर आप यहाँ पर पीएफ लगा हुआ है तो ऑडियो को नहीं बढ़ा सकते। यहाँ पर अगर रजिस्टेंस लगा हुआ है, चाहे वो इनपुट हो या आउटपुट हो, अगर रजिस्टेंस लगा हुआ है तो उस रजिस्टेंस को कम करें और कम करते ही आपका जो ऑडियो है वो बढ़ जाएगा। यहाँ पर बोर्ड का ऑडियो बहुत अच्छा हो जाएगा। तो देखिए मैंने इसका बताया, इसमें आउटपुट इनपुट पे कोई भी रजिस्टेंस नहीं है। यहाँ वन के लगा हुआ है वो सबसे कम है, यहाँ क्या यहाँ डायरेक्ट आईसी से दे रखा है तो वो भी नहीं हो सकता। तो यहाँ पर आप गेन की जो ग्राउंडिंग रजिस्टेंस है उसको चेंज करके आवाज़ को बढ़ा सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर ये वाला बोर्ड है, bass treble board. अब देखिए यहाँ पर क्या है, इनपुट पर कैपेसिटर लगे हुए हैं, ये देखिए कैपेसिटर लगा है तो यहाँ तो हम छेड़ नहीं सकते। अब यहाँ पर देखिए आउटपुट है, ये देखिए ये हमारा आउटपुट है, तो यहाँ देखिए बाईस के रजिस्टेंस लगा हुआ है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, बाईस के रजिस्टेंस से पहले लगाएंगे हम टेन के, टेन के से थोड़ा आवाज़ तेज़ हो जाएगा और हमें लग रहा है कि अब भी आवाज़ तेज कम है और हमें और ज़्यादा चाहिए, तो यहाँ पर हम सीधा वन के का रजिस्टेंस लगा देंगे, एक वन के यहाँ, एक वन के यहाँ, तो उससे क्या होगा, साउंड जो है वो तेज़ हो जाएगा। अब बास ट्रेबल के लिए यहाँ पर पहले से ही सर्किट को वही डिजाइन करा गया है जिस तरीके से बास ट्रेबल को सर्किट में उस तरीके से डिजाइन करा जाता है जो आईसी जहाँ तक इसकी जो क्षमता है उसको झेल सके, तो इसलिए। और ज़्यादा क्या होगा, अगर आपने bass treble circuit को छेड़ दिया तो वहाँ पर क्या होगा, साउंड की क्वालिटी बेकार, आपको वो मज़ा नहीं आएगा जो साउंड के अंदर आना चाहिए। अब देखिए ये वाला बोर्ड है, यहाँ पर देखिए इनपुट पे भी कैपेसिटर लगे हुए हैं और यहाँ पर जो आउटपुट है वहाँ पर भी इसके अंदर देखिए डायरेक्ट ही यहाँ पर देखिए कैपेसिटर का यूज करा गया है। तो यहाँ पर हम साउंड को इस वाले बोर्ड के अंदर नहीं बढ़ा सकते, अगर बढ़ाना होगा तो यहाँ पर हमारी जो गेन वाली रेजिस्टेंस होती है, ये जो हमारा देखिए ये आईसी लगा हुआ है इसमें गेन रेजिस्टेंस होती है, उसको ही हम कम या ज़्यादा करके ऑडियो को बढ़ा सकते हैं। और मेरा मानना ये है कि अगर गेन रेजिस्टेंस से आप ऑडियो को बढ़ा रहे हैं तो उसको ना बढ़ाएं, क्योंकि उससे आईसी जो है वो ज़्यादा हीट होती है। आप सिर्फ इनपुट और आउटपुट पे जो रेजिस्टेंस होती है उसको कम करके उस ऑडियो को बढ़ा सकते हैं और बहुत बढ़िया वर्क भी करेगा। अब देखिए यहाँ पर मेरे पास कमेंट आते हैं कि सर जो हमारा जो छोटा पीएफ होता है उसकी जगह पे हम बड़ा पीएफ लगा सकते हैं नहीं। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर देखिए छोटा पीएफ नहीं था तो बोर्ड को थोड़ा भारी दिखाने के लिए यहाँ पर जो है पीएफ को देखिए 123 पीएफ है और यहाँ पर देखिए बड़ा पीएफ लगा दिया। बड़े पीएफ से क्या हुआ, बोर्ड देखने में थोड़ा सा हमारा भारी लगने लग गया, मतलब अच्छा लगने लग गया कि bass treble board जो है वो थोड़ा अच्छा है। तो इस तरीके से आप जो है सारे बोर्डों के अंदर मॉडिफिकेशन कर सकते हैं। तो दोस्तों मेरे पास बहुत कमेंट आते हैं, सर इनको आवाज़ कैसे बढ़ाएं, कैसे कम करें। तो एक बार जो है आप खुद भी प्रैक्टिकल करके देखिए कि इनपुट आउटपुट पे अगर हम कोई कंपोनेंट जैसे रेजिस्टेंस है या कैपेसिटर है या पीएफ है उसको अगर आप चेंज करेंगे तो ऑडियो के अंदर वैसे ही आपको फ़र्क नज़र आ जाएगा। और कमेंट करने की कोई ज़रूरत नहीं है, खुद आप थोड़ा भी ट्राई करिए, क्योंकि ट्राई करते ही करते ही आप उसको सीखेंगे कि किस तरीके से क्या होता है, कैसे होता है। और उसके अंदर क्या है, एक आधा बोर्ड अगर आपका ख़राब भी हो जाएगा तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन उसके अंदर आपको जो नॉलेज आपका बढ़ता चला जाएगा। तो दोस्तों मेरी वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना, बेल के आइकन को ज़रूर दबाना, क्योंकि मैं आगे भी आपके लिए ऐसी ही जानकारी लाता रहूँगा।